Maa Tara enterprises के वर्कशॉप पर आया हूं, जहां पर आ, मशीनें बनाई जाती हैं। मुरमुरा उद्योग के ऊपर बहुत सारी आज जानकारी लेकर आ रहा हूं। आ, उसके पहले मैं अपने सारे दोस्तों का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं और अपना परिचय दे दूं एक बार कि मैं हूं पवन कुमार सिंह और आप देख रहे हैं bihar story media का dhandha paani vlog. और यहाँ जो हमारे सामने आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, ये हैं यहाँ के मालिक, यहाँ के ऑनर तारा इंटरप्राइजेस के सर जी। क्या एक बार पूरा परिचय दे दें।
जी नमस्ते, मैं उज्जवल सेनापति, मेरा कंपनी का नाम है Maa Tara enterprises, West Bengal, purulia।
जी। आ, और बहुत सारे लोगों ने कुछ क्वेश्चंस उठाए थे कि मशीनों के बारे में थोड़ी डिटेल्स जानकारी दीजिए। मैंने तो बिजनेस के बारे में जानकारी दिया, लेकिन आज की जो वीडियो होगी सर, थोड़ी सी मशीनें कैसी बनाई जाएं, उनकी गुणवत्ता कैसे तय होती है, कहाँ कहाँ पर आ, लोग जो है डंडी मार देते हैं, क्योंकि ये लोहे का कारोबार है ये मशीन का, तो इसमें बहुत सारी बातें होंगी।
हम्म, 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 बहुत सारी बात है।
तो किन किन प्रकार की मशीनें हैं, उनकी क्या क्या कार्य क्षमता है, बहुत सारी बात जो है बातचीत होगी। तो आइए आ, सर यहाँ पे थोड़ा सा आ, देखें कि ये क्या कर रहे हैं, ये कौन सी मशीन है, पहले इसी से शुरू करते हैं।
देख, देखिए दादा, ये तेरह फीट का रोस्टर है, रिंग रोस्टर बोलते हैं हम इसको।
रिंग रोस्टर, इसमें आप देख सकते हैं ये इस तरह की होती है स्क्रू।
ये स्क्रू, हाँ, स्क्रू, स्क्रू के जैसा, स्क्रू के जैसा दिखता है, स्क्रू मॉडल भी है, स्क्रू का जैसा स्क्रू मॉडल इसका हम डेफिनेशन दे रहे हैं।
जी।
देखिए इसका मतलब है, इसका जो डाया है, ये ड्रम का इस पोजीशन में जो डाया है और इस पोजीशन में जो डाया है, ये धीरे धीरे स्क्रू होते जाएंगे।
हम्म हम्म
देखिए ये है, ये रोस्टर का ये कॉनिकल साइड है, ये इसका अंदर बालू रहता है।
हम्म हम्म इसके अंदर बालू रहती है।
हाँ, इसका अंदर बालू रहता है। देखिए रेती में जो बालू है, होता है, बालू को रेती कहता है।
हम्म
बालू में ही ओनली चावल से मुरमुरा आता है।
हम्म
बालू यहाँ से यहाँ तक आता है, फिर रिटर्न होकर चला, चला जाता है।
हम्म अच्छा, ऐसा सिस्टम है वो रिंग के चलते।
इस, इसका से बालू बाहर, हाँ रिंग के चलते, लेकिन बालू बाहर नहीं निकलता है।
तो बालू एक्चुअली अंदर का, काम क्या करती है?
और बालू हीट होता है और बालू में जो चा, हाँ, बालू में जो चावल होता है, जो चावल होता है, चावल गर्म होके मुरमुरा निकलता है और बालू रिटर्न होके चला जाता है।
इसी से होता है। ये कितने फीट की है?
ये तेरह फीट का है।
तेरह फीट का है।
देखिए ये तेरह फीट रोस्टर है, इसमें तीन इंच वाला सेफ्ट लगा हुआ है, तीन इंच चौड़ाई सेफ्ट होता है और हाँ जो घुमाते हैं, इसमें ब्लॉक बियरिंग लगा रहेगा।
अच्छा। हम्म जो घुमाती है। हम्म
मैं वीडियो में तो हम, हम दिखाएंगे, बाकी ये ब्लॉक बियरिंग लगा रहेगा, आगे पीछे चैनल का स्टैंड है, पूरा भट्टी भट्टी बनेगा।
हम्म हम्म
ये इधर मुरमुरा का वाइब्रेटर बैठेगा, साइड से हीटिंग का पोजीशन होगा और उधर पीछे का तरफ आपको हॉपर बैठेगा चावल देने के लिए।
हम्म तो इस तरह की मशीनें जो हैं केवल जो हीट करने के लिए आ, क्या बिजली का इस्तेमाल भी किया जाता है कि सिर्फ लकड़ी या फिर आ, गैस सिलेंडर्स का इस्तेमाल?
देखिए बीज, देखिए दादा, हमारा बंगाल में बिजली का ज़्यादा अहमियत नहीं रखते, क्योंकि बिजली में खर्चा बहुत ज़्यादा होता है।
हम्म हम्म
मेन है खर्चा, अगर आदमी को करके कुछ बचेगा नहीं तो करके कुछ फ़ायदा नहीं है।
हाँ हाँ, ये तो बात है।
हमारा जो मशीन है दादा, ये मशीन देखिए, ये जो लोहा है, इसमें हम टाटा लोहा से बनाते हैं।
हम्म
देखिए इधर, इधर लिखा हुआ है पूरा टाटा।
हम्म अच्छा।
यानी कि आप जो लोहा इस्तेमाल करते हैं ब्रांडेड इस्तेमाल करते हैं।
कोई भी हाँ ब्रांडेड इस्तेमाल करते हैं। कोई भी कंपनी से मशीन अगर खरीदे तो देख लीजिएगा कि ये टाटा लोहा का है कि दूसरा कंपनी का है।
हम्म। हम्म। अच्छा, और ये सर यहाँ पर एक कटिंग किया हुआ है यहाँ पे, ये क्या है गोल सा?
देखिए ये जो है ये इससे भी बड़ा रोस्टर का है, इससे भी बड़ा रोस्टर का है।
हम्म। अच्छा, ये वाली। ओ, तो देखिए इसका मोटाई देखिए, हाँ ये मो, मोटी है।
ये पूरा सिक्स एम पाथ का है। देखिए हाँ हाँ पूरा ये सिक्स एम पाथ का है। इसका ये जो पीछे वाला चीज है ना, ये जो पीछे वाला ये वाला है, इसका पीछे ये भी हिट लगता है।
हम्म। जी, अच्छा।
देखिए ये पूरा टाटा स्टॉर्म सुपर जो लिखा हुआ है, इस सीट से हम बनाते हैं टोटली टोटली।
तो ये जो सर लोहा वाला है, ये सारी बनावट लोहे की है, तो जंग भी खाती होगी समय के साथ, डिस्ट्रॉय भी होता होगा।
नहीं दादा सुनिए, अगर आयरन पानी लगेगा तो तो जंग धरेगा ही, लेकिन वो काम चलते चलते कुछ प्रॉब्लम नहीं होता। अगर आदमी काम नहीं रुक जाएगा, मान लीजिए कोई रोस्टर खरीद लिए, चलाएगा नहीं, छह महीना पड़ा रहा, तब उसमें जंग पड़ेगा।
हम्म। ऐसे इसकी लाइफ क्या है अगर चलती रहे तो?
कम से कम दस से तो बारह साल आराम से चलेगा।
10-12 साल बिजनेस किया जा सकता है।
हाँ आराम से आराम से। फिर इसमें क्या प्रॉब्लम आता है वो भी मैं बता दे रहा हूँ।
हाँ।
ज़्यादा से ज़्यादा रोस्टर का जो बियरिंग टूटता है, बेल्ट जाता है, और कुछ कुछ जगह में छेद होता है।
हम्म, हम्म। जी आइए दिखाइए इधर से।
देखिए ये हीटिंग पोजीशन है, इस ये जो स्क्रू है, इस स्क्रू को हीट करना पड़ेगा, वहां से यहाँ तक हीट होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जिसका जितना हीटिंग पोजीशन ज़्यादा होगा उसका उतना प्रोडक्शन ज़्यादा होगा।
हम्म। अच्छा, ये सब कुछ टेक्निकल बातें हैं, समझना पड़ेगा।
कोई कोई भी कंपनी से मशीन खरीदे पहले देख लीजिए उसका स्क्रू कितना है, उसका लंबाई कितना है।
हाँ। हम्म।
स्क्रू जितना रहेगा, जितना लंबाई होगा, हीटिंग पोजीशन जितना ज़्यादा होगा, उतना उसका प्रोडक्शन ज़्यादा होगा।
यानी कि ये 1 2 3 4 5 6 7 8 9 स्क्रू वाली।
हाँ नौ स्क्रू वाली है।
अच्छा, तो इसी में
जितना बड़ा होगा वो है साढ़े चौदह फीट का रोस्टर, चौदह फीट का, वो दस स्क्रू वाला है।
वहाँ जो रखी हुई है स्क्रू है। अरे
जितना लंबा होगा उसका स्क्रू ज़्यादा लंबा होगा।
जी
ये जो जगह है, इस जगह में मान लीजिए दस साल बारह साल चलने के बाद थोड़ा थोड़ा कुछ जगह में छेद भी होता है, वो छेद में आपको लोहा से चादर से ढकना पड़ता है, और कुछ बड़ा बात नहीं है।
जी, यानी कि एक बात का ख्याल रखना है कि जो लोहा इस्तेमाल की गई है लोकल ना हो, घटिया ना हो, आ, उसकी मोटाई एक जो है मिनिमम अच्छी खासी हो, जो स्टैंडर्ड उतनी होनी चाहिए।
हाँ कम से कम five M M six M M होना चाहिए।
और जो स्क्रू वाली बात बताई इन्होंने, जो रिंग सही अच्छा भुनाई के लिए, उसको भी आपको ध्यान में रखना है। उधर भी काम चल रहा है, शायद रिंग उधर ही फाइनल प्रोडक्शन होता है।
हाँ हाँ।
अच्छा वाह, तो आप सर कल अभी यहाँ पे रिंग वाली ज्यादा मशीनें दिख रहा है, मतलब ऑर्डर ज्यादा।
देखिए रिंग वाला और ड्रम वाला हम दोनों रोस्टर दिखाएंगे, दोनों में बेस्ट दादा रिंग वाला है, एकदम आंख बंद करके कोई रिंग वाला खरीद सकते हैं, वो पूरा फुल गारंटी है।
दोनों में कौन बेस्ट है? रिंग वाला ज्यादा बेस्ट। हम्म। हम्म।
इंडिया में जितना बड़ा बड़ा प्लांट है सब रिंग वाला होता है। और ड्रम वाला जो कम इन्वेस्ट में कोई पहली बार करेगा तब आपको ड्रम खरीद सकते हैं, लेकिन हम लोग ज़्यादा बोलते हैं रिंग वाला खरीदने के लिए।
रिंग वाली में सबसे छोटी साइज क्या है?
सात फीट हम लोग, हाँ पूरा सात फीट बनाते हैं।
सात फीट। और रिंग वाली की जो, हाँ।
वो वो जो है वो रिंग वाला का सबसे छोटे साइज हम बनाते हैं, वो जो कलर किया हुआ है वो
अच्छा जी। और रिंग वाले में सर एक बात बता दें कि कॉस्ट कहाँ से शुरू हो जाती है? जो
रिंग वाला हम सेवेंटी थाउजेंड स्टार्टिंग रेट रखे हैं, ऑल फिटिंग्स, एकदम ऑल फिटिंग्स।
सत्तर हजार जी।
और उसका हमारा डिलीवरी सिस्टम है, हम लोग कोई भी हमारा ऑर्डर कीजिएगा, दस हज़ार एडवांस दीजिएगा तो हम ट्रांसपोर्ट से उसका होम का एड्रेस में डिलीवरी कर देंगे। वहाँ पहुँचने के बाद बाकी का पैसा लेते हैं।
और मुरमुरे उद्योग में अब बहुत डिमांड बढ़ रही है, अब लोग बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स की डिमांड कर रहे हैं, तो हैवी हैवी मशीनों की डिमांड्स कर रहे हैं। तो आपने अभी तक ले कितनी हैवी मशीन बनाई है जो सबसे भारी वाली है?
देखिए साढ़े सोलह फीट सत्रह फीट तक बनाए दादा।
हम्म,
हाँ सत्रह फीट मान लीजिए कम से कम डेढ़ टन प्रोडक्शन, ये एक से डेढ़ टन के अंदर प्रोडक्शन एक घंटा में, ए, एक घंटा में प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन दादा।
पंद्रह सौ किलो तक बनाया है। सही बात है। और इधर भी देखते हैं, थोड़ी सी ड्रम वाली भी बा, बात कर लें। देखिए यहाँ पे ड्रम वाली रखी है मशीन।
ड्रम वाला ये वाला है, ये रिंग वाला का ये हमारा सबसे छोटा मॉडल है, ये सात फीट वाला रोस्टर है, रिंग वाला का सबसे छोटा मॉडल।
हाँ जी। इसका क्या प्रोडक्शन कितना होगा एक किलो?
इसमें 200 केजी प्रोडक्शन हम बताते हैं दादा, क्लियर बात, 200 200 केजी प्रोडक्शन एक घंटा में 200 केजी प्रोडक्शन होता है।
एक घंटे में 200 किलो। और इसकी क्या प्राइस पड़ती है?
इसके इसी हम सेवेंटी थाउजेंड में बेचते हैं ऑल फिटिंग्स।
सत्तर हजार में बेचते हैं। एक पिंजरा, पिंजरा टाइप का इसी में बंद करके भेजिएगा क्या?
इसमें मोटर नहीं दादा, ये आपका हमारा ये जो रोस्टर है ड्रम वाला, ये हमारा साउथ अफ्रीका जाएगा, ठीक है। कल हमारा वीडियो सब हमारा चैनल में देख पाएंगे, साउथ अफ्रीका जाएगा, इसमें बंद होगा, पहले अहमदाबाद जाएगा, अहमदाबाद से ये डॉक में
हम्म, मतलब तो जो सर साउथ अफ्रीका से ले रहे हैं तो साउथ अफ्रीका में ये नहीं मिलती है क्या?
नहीं दादा, ये साउथ अफ्रीका नहीं मिलता है, ये हमारा ओनली बंगाली।
नहीं, मतलब इंडिया का वीडियो देख के साउथ अफ्रीका वाले भी प्रभावित हो रहे हैं।
हाँ हाँ एकदम नाइजीरिया भेजे हम, रसिया भेजे हम, हाँ आपका नेपाल, आपका बिहार का बॉर्डर नेपाल है, रक्सौल बॉर्डर हो गए, बीरगंज, बीरपाड़ा, सभी जगह में हम रो, रोस्टर भेजे हैं।
हाँ हाँ, कमाल है भाई। हम्म, वाह क्या बात है। पहले बाहर से लोग मंगाते थे, अब अच्छी बात है, सुनने पर बड़ी सुकून मिल रहा है कि <laughs> यहाँ से अब मशीनें भेजी जा रही हैं बाहर। बहुत अच्छा, तो इसी में पैक करके आप भेजते हैं।
हाँ इसमें पूरा पैक होके जाएगा।
तो इंडिया तो वर्ल्ड के किसी कंट्री में आप भेज सकते हैं।
हाँ वर्ल्ड में किसी कंट्री में भेज सकते हैं हम,
क्या बात है, तो ये तो प्रॉब्लम ही नहीं है। तो, तो बहुत जो बाहर के लोग वीडियो देख रहे हैं, खास करके नेपाल से सर बड़ी शिकायत रहती है कि आपका ये पूछना भूल जाते हैं कि नेपाल में मिलेगा कि नहीं। तो भाई एकदम बिल्कुल मिलेगा, फिर से मैंने रिपीट करवा दिया।
एकदम टू हंड्रेड परसेंट मिलेगा।
जी जी
और एक मैं जो डबल ड्रम रोस्टर का बात बता रहे थे, वही है, ये है डबल ड्रम रोस्टर।
हाँ, ये वाली है। हाँ
देखिए
हम्म, काफी बड़ी है सर ये तो।
ये चौदह फीट का रोस्टर है, इसमें अंदर में ये और ड्रम है, इसमें इस साइड में एक तो हॉपर रहेगा, उस साइड में एक तो हॉपर रहेगा।
हम्म, हम्म,
इस हॉपर से माल पहले इधर घुसेगा, पहले पीछे की तरह जाएगा, फिर रिटर्न होके यहाँ निकलेगा।
हम्म, हम्म।
मान लीजिए चौदह फीट का रोस्टर अट्ठाईस फीट
मतलब पूरा एंड तक जाता है, फिर रिटर्न होके आता है।
रिटर्न होके आता है, चौदह फीट का रोस्टर अट्ठाईस फीट का काम।
हाँ, क्या बात है। एक घंटा में कितना बताया इसका प्रोडक्शन?
ये ये चौदह फीट में कम से कम आठ से नौ नौ सौ के जी एक घंटे में प्रोडक्शन होता है मुरमुरा।
हम्म।
और चना के लिए देखिए छोटा रोस्टर में सात फीट आठ फीट में अगर कोई चना करेगा, कोई कंपनी ऐसे बोल देगा कि हमको चना होगा चना होगा, लेकिन एक बार में नहीं होगा। हम क्लियर बोल देते हैं अगर चना के लिए रोस्टर चाहिए तो एक बार में चना नहीं होता है।
हम्म हम्म।
चना एक बार गर्म हो, होने के बाद आता है, फिर उसको रिटर्न देना पड़ता है। डबल ड्रम में क्या होता है, एक ही बार में होता है, यही खासियत है। डबल ड्रम में इस साइड से दीजिए, पहले गर्म होके उधर जाएगा, फिर रिटर्न होके इधर निकलेगा, एक ही बार में। किसी को अगर कंप्लेन है, किसी को जानकारी, हम डेमो करके दिखाएंगे, फिर मशीन लेना।
जी जी। आ, दोस्तों बता दूं कि ये जो हम लोग मुरमुरे मेकिंग मशीन, मुरमुरे मेकिंग मशीन बोलते हैं, इसका नामकरण ये हो गया है, लेकिन देश के अलग अलग हिस्सों में ये चीजें अलग अलग तरह से काम कर, कहीं पर चना का रोस्टिंग का काम ज्यादा होता है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जहां पर चना ज्यादा होता है, हाँ, कहीं मूढ़ी धान होता है तो वहां मूढ़ी हो गया, कहीं मकई हो गया, जी, मल्टीपर्पज, हर तरह की प्रोडक्ट जो है उसकी आप Factory लगा के अपना प्रोडक्शन कर सकते हैं, है ना।
हाँ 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 हाँ। आपका बिहार में बहुत चढ़ा चढ़ा बहुत बड़ा बड़ा चना का प्लांट, धान से खील बनता है। हाँ, इसमें मल्टीपर्पज है, इसमें धान से खील बनता है।
आ, यहाँ पर बहुत तरह की मशीन है। और एक बार थोड़ा सा तारा इंटरप्राइजेस का ओवरव्यू जरूर दे दें कि ये Factory कहाँ पर है, कब इस्टेब्लिश हुई, एक बार रिमाइंड कर दें, हालांकि वीडियो पहले भी आ चुकी है आपकी।
देखिए हम लोग पाँच से साढ़े पाँच साल पहले से ये बना रहे हैं और हमारा इधर आने के लिए ये बंगाल हमारा नियर जो रेलवे स्टेशन है ये आदरा ए डी आर ए और भी नियर रेलवे स्टेशन है आसनसोल।
हम्म,
आपका बिहार से अगर कोई आएगा, यूपी से कोई आएगा, डायरेक्ट आसनसोल आ सकते हैं। हमारा हमको कॉल करके हम लोग स्टेशन से रिसीव कर लेते हैं। रहने का जगह है हमारा पास अवेलेबल, हम लोग फ्री में रहने का जगह, फ्री में खाना, सब कुछ फ्री में डेमो सब कुछ दिखा के आदमी को पसंद आएगा तब रोस्टर लेगा, नहीं पसंद आएगा कोई जबरदस्ती नहीं है दादा, हम लोग उसको स्टेशन पहुंचा देते हैं।
जी। और खास करके रोस्टर में जो देखा हूँ कि इस टाइप टाइप की मशीनों का उस तबके में बहुत ज़्यादा मांग है जो मेहनत कश इंसान है, खुद मेहनत करना जानते हैं, खुद खेती करते हैं, खुद अपने दम पर घर चलाते हैं, तो वो जो है थोड़े से पूंजी का अभाव भी रहता है और उन लोगों के लिए सर बड़ा अच्छा मुझे लगता है कि ये ले गए हैं और खूब इससे अच्छा खासा अर्निंग कर लेते हैं।
हाँ देखिए दादा, मेन बात है कि दादा इस बिजनेस में इन्वेस्टमेंट कम है, कम इन्वेस्ट में हम आप ज़्यादा कमा सकते हैं।
जी
इसमें और एक बात बता रहे हैं, ये अगर दस साल बाद खराब भी हो जाएगा तब इसको लोहा का जो रेट है, आज का जो लोहा का रेट है, तब वो पैसा उनको मिल जाएगा, इसीलिए इसमें लॉस नहीं है।
जी, लॉस नहीं है।
ए, और इसमें आपको इन्वेस्टमेंट सबसे बढ़िया कम है। मैंने आपको पहले ही बोला, आप कोई नया बिजनेस लगाइएगा कम से कम आपको चार लाख, छः लाख, आठ लाख, दस लाख का भी इन्वेस्टमेंट।
हम्म, जी।
इसमें आप पचास हज़ार, सत्तर हज़ार,
और मान लीजिए कि सर पचास हजार वाली ही मशीन जो है उसमें एक किलो में कितना प्रोडक्शन बताया आपने?
पचास हज़ार वाला ड्राम ड्राम रोस्टर होता है दादा।
जी जी जी,
ड्राम रोस्टर में आपको उसमें भी दो सौ किलो प्रोडक्शन, दो सौ किलो एक घंटा में।
दो सौ किलो। तो आप जी, तो जरा सोच लीजिए कि 200 किलो है और आपको एक सिंपल सा इसमें हिसाब किताब है कि अगर केवल चावल का हम पफ्ड राइस बनाए, मूढ़ी बनाए, फरी बनाए, मुरमुरे बनाए तो भी 200 किलो में आपको प्रति केजी अगर 10 रुपए का भी प्रॉफिट मान लें तो 2000 रुपया आराम से वो अर्न कर सकता है।
हम्म। आराम से आराम से मिल जाएगा।
तो इसमें डिपेंड यही करता है कि अब वो कितना मेहनत करता है, कितना मार्केट पकड़ता है, सप्लाई कितना कर पाता है।
मेन मेन काम मेन काम है मेहनत का दादा।
जी, लेकिन फायदे का बिजनेस है।
कोई अगर ये देखिए ये पूरा ऑटोमेटिक हो जाएगा, ऐसा नहीं तो पूरा ज़्यादा पैसा भी लगेगा।
हम्म। जी।
ये हम लोग कैसे बनाए दादा, कम इन्वेस्ट में आदमी जो मेहनत वाला आदमी है वही इसमें कर पाएगा।
जी।
ऐसा नहीं कि स्विच प्रेस करने से ऑटोमेटिक चलते जाएगा, ऐसा नहीं, उस खुद मेहनत ही होना पड़ेगा।
<laughs> तो जाए लगना पड़ेगा। हम्म।
जो मेहनत कर पाएगा उसको पैसा रोजगार होगा। और घर में मशीन पड़ा रहने से पैसा नहीं आएगा, उसको काम करना पड़ेगा।
काम करना पड़ेगा।
मशीन में अगर कुछ प्रॉब्लम होगा, मेरे पास मशीन लेने के बाद मुझको कॉल करेगा, वो कर नहीं पाएगा तो मैं मिस्त्री भेजूंगा, फिर भी अगर कर नहीं पाएगा तो मैं दोबारा मिस्त्री भेजूंगा, उसका कोई प्रॉब्लम है उसको पूरा ट्रेनिंग करके फिर आएगा।
जी। जी। ट्रांसपोर्टेशन का तो बता ही दिया कि ये घर तक पहुंचा देंगे, चाहे आप देश में रहें चाहे विदेश में रहें। और एक प्रश्न और पूछ लेते हैं कि बना बिगड़ा जो है खराब हुआ तो सर्विसिंग का और वारंटी क्या रहती है मशीनों पे, कितने दिन मतलब दिनों तक साथ रहते हैं आप?
देख देखिए ड्राम रोस्टर हम दो साल वारंटी देते हैं पूरा, मोटर का one year full guarantee Crompton का मोटर देते हैं।
जी। हम्म।
और ये ये जो रिंग रोस्टर है ये सो पाँच साल एकदम फुल हंड्रेड परसेंट गारंटी, इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा।
हम्म।
हम करके देखें, देखे देखें। हम इसी साल आपका यूपी मिर्जापुर में दो साल पहले एक रोस्टर दिए थे, वही पार्टी हमारा पास बड़ा रोस्टर लेके गए हैं, ठीक है।
हम्म हम्म।
एमपी में एक रोस्टर दिए थे, वही पार्टी हमारे पास बड़ा रोस्टर लेके गए हैं। मेरा मेन बात है कि अगर वो पार्टी का अगर मैं जो रोस्टर दिया था वो अगर खराब होता तो दूसरा बार के बड़ा रोस्टर मेरे पास ही खरीदते, वो तो दूसरा भी बहुत सारी कंपनी है उसी के पास खरीदे, वो उसको अच्छा चला तभी तो मेरे पास खरीदे।
जी जी। बिल्कुल।
यही यही क्लियर बात।
नहीं, बहुत अच्छा है। और जितना क्लियर रखेंगे रिलेशनशिप जितना, <laughs> चूंकि दोनों ग्राहक है और जो मशीन निर्माता है, चोली दामन का संबंध होता है। और अगर बिजनेस बढ़ेगा तो इनको भी एक लस्ट रहता है कि नहीं भाई एक छोटा रोस्टर से उसने शुरुआत किया था, बिजनेस बढ़ गई तो हो सकता है कल के डेट में ये भी खरीद ले।
हाँ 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 वो तो वो तो हाँ एक, एकदम एकदम।
ऐसा होता ही होगा, एक से चार चार लोग मशीन खरीद करके भी लगाते हैं।
पहले बहुत पार्टी का पास पैसा है, लेकिन पहले बड़ा प्लांट लगाने में सोचते हैं कि, कि पहला नया बिजनेस है, करेंगे कि नहीं करेंगे।
हाँ।
पहले ऐसा कर सकते हैं, रिंग रोस्टर का छोटा मॉडल लीजिए, इन सत्तर हज़ार में सत्तर हज़ार अस्सी हज़ार इन्वेस्ट में आप काम कीजिए, दो साल कीजिए, दो साल बाद आपको मन चाहे कि आपका रोजगार बढ़ रहे हैं तो बड़ा रोस्टर ले लीजिए। डायरेक्ट आपको बड़ा, और जो किसी किसी को जानकारी है बहुत अच्छा, डायरेक्ट हम लोग को बोल देते हैं कि दादा हमको इतना फिट का रोस्टर चाहिए।
बिल्कुल।
ऐसा भी है, बिहार का सभी बड़ा रोस्टर ज़्यादा चलता है दादा। बिहार में हम सीतामढ़ी है, ये इधर हाँ बहुत बहुत बड़ा बड़ा रोस्टर जाता है दादा।
जी जी। नहीं, अब बड़े रोस्टर्स की डिमांड बढ़ गई है सर। हाँ जी बिल्कुल, बहुत बढ़िया। और मैं चाहूंगा कि आप आए बंगाल और इनका आतिथ्य स्वीकार करें, रहने को ये जगह दे देंगे और खाना भी खिलाएंगे, प्लस आपको बिजनेस अपॉर्चुनिटी भी बताएंगे और रोस्टर और बहुत सारे जो चीज़ें यहाँ पे बन रही हैं उसके बारे में भी आपको समझाएंगे। तो आप कैसे आगे बढ़ेंगे ज़िंदगी में, कैसे बिजनेस करेंगे, सारा चीज़ जो है इसी की धरती से शुरुआत होती है। लेकिन एक चीज़ की ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी, वो है आपके जो है विचार, आपके सोच पॉजिटिव होनी चाहिए, सकारात्मक होनी चाहिए। तो एक बार ठान के शुरुआत करें कि हमको ये बिजनेस करना है, इसके बिजनेस में क्या-क्या परेशानियां हैं, क्या किन-किन बातों पर आपको ध्यान रखना है, वो भी ये बताए हैं और एक वीडियो में हम कितना चीज़ बताएंगे। तो उम्मीद करता हूं कि आप सर को कांटेक्ट करें और इस बिजनेस से जुड़ी हुई जो तमाम जानकारियां हैं वो आप इनसे फ़ोन पे पूछ लें या फिर बंगाल आके विजिट कर लें। सर बहुत बहुत शुक्रिया इस पर जानकारी देने के लिए।
ठीक है, ठीक है, धन्यवाद। ठीक है, thank you.
तो दोस्तों इस तरह की जो जानकारियां हैं चलते फिरते हम हमेशा कवरेज देते रहते हैं। आज मुरमुरे उद्योग के ऊपर जो है जो मशीनें उपयोग होती हैं इस उद्योग को लगाने के लिए, उस पर एक हमने जानकारी देने की कोशिश की। मिलते हैं इसी तरह से कुछ अनोखी जानकारियां लेकर नए नए एपिसोड में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।